मारुति ब्रेजा मात्र एक लाख रुपए में ले जाएं घर। मार्च से पहले स्टॉक हटाने के लिए नया ईएमआई ऑफर कंपनी ने जारी किया है और आजकल मार्केट में मारुति की ब्रेजा SUV को सबसे ज़्यादा सेलिंग कारों में एक माना जाता है, लेकिन इस कार को कुछ ग्राहक नगद पेमेंट में नहीं खरीद पाते हैं, तो वो भी इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं मारुति द्वारा जो अपडेट किया गया है। और अगर आप 2023 में इस कार को खरीदने की सोच रहे हैं और करंटली आपके पास पर्याप्त पैसा नहीं है, तो आज आपके लिए हम आपको एक ऐसा फाइनेंस ऑफर बताने वाले हैं जिसमें मारुति ब्रेजा SUV को मात्र एक लाख के डाउन पेमेंट के साथ आप खरीद सकते हैं। और मारुति ब्रेजा पर कंपनी ने हाल में ही सबसे बड़ा फाइनेंस ऑफर निकाला है, जिसमें ग्राहक इस कार के वीएक्सआई मॉडल और उससे बड़े एक और मॉडल को मात्र एक लाख के डाउन पेमेंट पर खरीद सकते हैं। हालांकि इस मॉडल की कीमत 9.19 लाख रुपए है और यहाँ पर 9% की ब्याज दर पर 5 साल की अवधि के लिए आप इस लोन को फाइनेंस करवा सकते हैं। वैसे आप किसी भी ब्रांड की गाड़ी को परचेज करें फाइनेंस पर तो आफ्टर शोरूम भी अवश्य इसके बारे में रिसर्च करें कि कहाँ आपको सस्ता लोन मिलने वाला है। और इस SUV में 1.5 लीटर का के सीरीज इंजन है जो 105 PS की पावर 138 एनएम का टॉर्क देता है और इसमें 7 इंच का touch screen infotainment system, electronic stability control, EBD के साथ में एबीएस, हिल होल्ड असिस्ट और ड्यूल एयरबैग्स जैसे फीचर्स मिलते हैं। वैसे अगर आपका डेली 100 से 150 किलोमीटर तक का यूज़ है तो आप टाटा मोटर्स की इस गाड़ी से तेरह हज़ार रुपये तक के फ्यूल की बचत कर सकते हैं। और ये है टाटा टियागो ईवी और इसकी काफ़ी बम्पर बुकिंग भी चल रही है। और अगर आप परेशान हो चुके हैं पेट्रोल डीजल पे होने वाले खर्च से और डेली अगर आपका कैलकुलेटेड यूज 100 से 150 किलोमीटर है तो निश्चित रूप से आप लगभग बारह से तेरह हज़ार रुपये बचा सकते हैं। और कार की ऑन रोड कीमत लगभग 9 लाख के आसपास है। चार वेरिएंट अवेलेबल हैं, दो बैटरी पैक में आती है 19.2 किलोवाट 250 रेंज में, इसके अलावा 315 रेंज में 24 किलोवाट की आती है। और आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार ले सकते हैं आपके डेली कितना यूज़ है। लंबी ट्रिप के लिए चाहिए तो बेशक आपको 315 किलोमीटर वाला माइलेज लेना चाहिए। और बात करें इसके परचेज से होने वाले हर मंथली तेरह हज़ार रुपये के बचत के बारे में, तो मान लीजिए आपके पास कोई 15 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज देने वाली पेट्रोल कार है, तो इस कार को अगर आप साल में बीस हज़ार किलोमीटर चलाते हैं तो मोटे तौर पर आप अभी की पेट्रोल प्राइस के हिसाब से एक लाख तीस हज़ार रुपये पेट्रोल पर खर्च करेंगे। वहीं टियागो ईवी को बीस हज़ार किलोमीटर चलाने का खर्चा अप्रॉक्स बीस हज़ार ही आता है, यानी साल का करीब आप एक लाख रुपए बचा सकते हैं। और बेशक मार्केट में मारुति सुजुकी की आने वाली फ्रॉन्क्स SUV काफ़ी शानदार लुक और पावर के साथ आने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मार्केट में इसका कंपटीटर मौजूद नहीं है। आप इसे सीधे-सीधे XUV 300 से भी कंपटीट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दोनों में किस में बेनिफिट है। दोनों ही कारों में रियर वाइपर वॉशर के साथ में एक एलईडी टेल लैंप सेटअप मिलता है।
XUV 300 में 17 इंच के डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलते हैं, जबकि फ्रॉन्क्स में 16 इंच के डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलते हैं। इसके अतिरिक्त XUV 300 में रियर डिस्क ब्रेक मिलते हैं। और एक्सटीरियर डिफरेंस की बात करें तो फ्रॉन्क्स में एलईडी हेडलैम्प के साथ एलईडी डीआरएल, जबकि XUV 300 में हेलोजन हेडलैम्प सेटअप के साथ में एलईडी डीआरएल्स हैं। दोनों ही कारों में रियर वाइपर वॉशर के साथ एक एलईडी टेल लैम्प सेटअप है। और यहाँ पर बात करते हैं इंटीरियर फीचर्स की, तो वाहन निर्माता कंपनी ने इंटीरियर में कुछ ड्यूल टोन थीम के साथ सिल्वर कलर मैटन फिनिश दिया है। इसके साथ कई फीचर्स हैं, जैसे 9 इंच का smart play pro touch screen infotainment system controlling features के साथ three spoke steering wheel, heads up display, air vents, wireless charger, 360 view degree camera. और XUV 300 के साथ पेश की जाने वाले फीचर्स की बात करें तो automatic headlamp, wiper auto dimming, IRVM, Apple CarPlay, Android Auto के साथ में 7.0 इंच का infotainment system, cruise control, AC, front parking sensor, TPMS, rear armrest sunroof, steering mode, 7 airbag और EBD के साथ में ABS, ESP traction control, rear disc brake जैसे एडवांस फीचर्स देखने को मिलते हैं। और हाल में ही कंपनी ने दो इंजन ऑप्शंस दिए हैं। फर्स्ट है 1.2 लीटर का ड्यूल जेट पेट्रोल इंजन, दूसरा है 1.0 लीटर का बूस्टर जेट पेट्रोल इंजन। ये दोनों 89 bhp की पावर, 130 Nm का टॉर्क जनरेट करते हैं, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है। और मेन डिफरेंस ये भी है कि महिंद्रा XUV दो इंजन विकल्प के साथ आती है, जैसे पेट्रोल डीजल आप किसी भी विकल्प के साथ ले सकते हैं, जबकि फ्रॉन्क्स आपको केवल पेट्रोल विकल्प के साथ अवेलेबल होगी। और ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता है कि डीजल कारों को चाहने वाले डीजल का ऑप्शन छोड़ दें, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे ऑप्शन सेम सेगमेंट में अवेलेबल हैं। और कम दाम में अच्छे खासे माइलेज के साथ में भारतीय स्टार्टअप ओकाया इलेक्ट्रिक की ओर से मार्केट में एक नया इलेक्ट्रिक स्कूटर पेश किया गया है। और कम कीमत में अच्छी रेंज चाहने वालों के लिए यह इलेक्ट्रिक स्कूटर एक शानदार विकल्प है। और ओकाया कंपनी की ओर से इंडियन मार्केट में जो इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च किया गया है, इसकी रेंज 80 किलोमीटर तक है। और कंपनी की ओर से नए इलेक्ट्रिक स्कूटर F2F में वाटरप्रूफ BLDC hub motor दी गई है, जिससे इसे 800 वॉट की पावर मिलती है, 2.2 किलोवाट की बैटरी है और ई स्कूटर की टॉप स्पीड 55 किलोमीटर पर आवर है और रेंज भी 70 से 80 किलोमीटर है और बैटरी को फुल चार्ज होने में 4 से 5 घंटे का समय लगता है। बाकी फीचर्स में 10 इंच के ट्यूबलेस टायर हैं, telescopic suspension, spring loaded hydraulic shock absorber, digital display, riding के लिए इको सिटी और स्पोर्ट्स मोड, साथ ही matte green, metallic black, metallic silver, metallic white, metallic grey और मेटेलिक क्यान जैसे सिक्स रंगों का विकल्प मिलता है। और कंपनी की ओर से नए इलेक्ट्रिक स्कूटर की एक्स शोरूम कीमत तिरासी हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है।
और मार्च मंथ में जहां पे हुंडई मोटर्स लॉन्च करने वाली है अपनी नई वरना यानी नई जनरेशन वाली अपनी सेडान कार वरना को, और 21 मार्च को हुंडई मोटर्स इसे मार्केट में लाने वाली है। और इस नई कार को सड़कों पर टेस्टिंग के दौरान देखा जा चुका है। बुकिंग इसकी पच्चीस हजार रुपए के टोकन अमाउंट से जारी हो चुकी है। और मार्केट में इसके कंपटीटर हैं Maruti Ciaz, Honda City, Skoda Slavia और फॉक्सवैगन वर्टूस जैसी मिड साइज सेडान। और ओला और एथर करने वाली हैं बड़ा धमाका। यहाँ पर देश भर में इलेक्ट्रिक वाहनों की मांग जहां पर लगातार बढ़ती जा रही है, वहां पर एथर इलेक्ट्रिक की ओर से देश भर में 2500 नए चार्जिंग स्टेशन लगाए जा रहे हैं और फिलहाल 80 शहरों में 1000 चार्जिंग स्टेशन कंपनी की ओर से लगाए जा चुके हैं और कंपनी की ओर से रिटेल फुटप्रिंट को भी बढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा ओला की ओर से अपनी मौजूदगी को बढ़ाते हुए नए स्कूटर्स पेश किए जा रहे हैं और कंपनी देश भर में 300 नए शोरूम खोलने वाली है। फिलहाल कंपनी में देश भर में तीन दो सौ से ज़्यादा शोरूम अवेलेबल हैं। और एक ऐसी कार की बात जिस कार में प्रैक्टिस करने आए विराट कोहली, जिसकी कीमत जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। विराट कोहली दिल्ली में पोर्श की पैनारोमा टर्बो सुपर कार में नजर आए और पोर्श की ये कार जीरो से 100 किलोमीटर की रफ्तार सिर्फ 3.1 सेकंड में गेन कर लेती है। और बात करें इसकी टॉप स्पीड की तो 315 किलोमीटर पर आवर इसकी टॉप स्पीड है। इसके अलावा बात करें इसके अन्य पावर की तो उनतालीस सौ छियानवे सीसी का इंजन है, 630 पीएस की पावर है, 820 एनएम का जबरदस्त टॉर्क मिलता है। और कार के इंटीरियर में कई तरह से कस्टमाइजेशन आप करा सकते हैं, यानी कई तरह के विकल्प अवेलेबल होते हैं। और पोर्श पैनामेरा की एक्स शोरूम कीमत 2.43 करोड़ रुपए है। और जहां पर फरवरी एंड और मार्च मंथ में लॉन्च होने वाली है देश के most popular brands Toyota Motors, Maruti और टाटा की कुछ न्यू गाड़ियां, वहां पर आप किस गाड़ी को परचेज करने का प्लान बना रहे हैं कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर डिटेल्स में कुछ ज़्यादा जानना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर भी डेली लाइव चैट में शामिल हो सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। और अगर आप यूज़ करते हैं किसी भी ब्रांड्स की गाड़ी और उसके बारे में अपनी इन्फॉर्मेशन, अपने एक्सपीरियंस चैनल पर लाइवली शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कीजिए। हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और पर्सनली हम आपके पास विजिट करके आपकी इन्फॉर्मेशन चैनल पर सभी सब्सक्राइबर के बेनिफिट के लिए शेयर करेंगे। तो दोस्तों अब आप भी चैनल के साथ मिलकर एक्टिव कम्युनिटी बना सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।